नमस्कार दोस्तों, पाठशाला ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। मैं विकास चौधरी रीजनिंग आपको पढ़ाऊंगा। पहला टॉपिक अपन स्टार्ट करने वाले हैं काउंटिंग फिगर। देखिएगा, हिंदी में जिसे आप कहते हैं चित्रों की गणना। इस टॉपिक में क्या है दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ध्यान से देखना समझना, बहुत ही छोटी छोटी बेसिक डिटेल के साथ आपको ये पूरा टॉपिक समझाया जाएगा। गौर ये करना है कि यहाँ से प्रश्न जो आते हैं परीक्षा में वो अपन को कैसे हल करना है। सबसे बड़ी समस्या यही है विद्यार्थियों के साथ कि अपन सीख के तो चले जाते हैं, लेकिन जब परीक्षा हॉल में जब प्रश्नों को करते हैं तो सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि अपन एक दो तीन चार ऐसे गिनना शुरू करते हैं, जो सबसे बड़ी गलती है विद्यार्थी की। आज इस टॉपिक में एक एक करके धीरे धीरे सारे पार्ट्स आपको पढ़ाऊंगा। देखना ये है कि इस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आपके सामने आते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ से मैं आपको क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ। ध्यान दें बोर्ड पे। टोटल टाइप यहाँ से आपको जो पढ़ाई जाएंगी वो दोस्तों होंगी नो टाइप पढ़ेंगे। कितने टाइप के प्रश्न पढ़ेंगे अपन? नो टाइप के। कौन-कौन से होंगे इस पे बात करते हैं। सबसे पहला अपन सीखेंगे लाइन काउंटिंग, जिसे हिंदी में आप सीखते हैं रेखाएं गिनना। दूसरी टाइप आप सीखेंगे दोस्तों स्क्वायर काउंटिंग, जिसे आप हिंदी में कहते हैं वर्ग गिनना। तीसरी इसके बाद जो आएगी वो अपन सीखेंगे स्क्वायर से ही मिलता जुलता, स्क्वायर से ही मिलता जुलता, जिसे इक्विलेटरल कहते हैं, जिसे आप हिंदी में समचतुर्भुज के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसके बाद जो चौथा पार्ट आता है दोस्तों, उस चौथे पार्ट में क्या सीखेंगे वो देख लेते हैं। चौथे पार्ट में अपन सीखेंगे रेक्टेंगल, जिसे आप हिंदी में आयत कहते हैं। उसके बाद पांचवी टाइप जो अपन सीखेंगे दोस्तों, उसके अंदर जो आपका इस टॉपिक का सबसे बड़ा, जिसके नाम से विद्यार्थी भयभीत रहता है, त्रिभुज गिनना। इसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे नंबर छह पे, जहां पे आपको सिखाया जाएगा समांतर चतुर्भुज गिनना।
ठीक है, तो टोटल टाइप यहाँ से छह हुई। इसके बाद आ जाते हैं सातवें नंबर पे, एक आता है इसी के अंदर वर्त गिनना। क्या गिनना? वर्त गिनना। एक इसी में आएगा आठवां जो पार्ट अपन सीखेंगे, इसके बाद वर्त के बाद जो आएगा वो आएगा घन गिनना। क्या गिनना? घन गिनना। और घन के बाद जो नौवें नंबर का जो इसके अंदर टॉपिक आता है वो अपन विविध प्रकार के जो एक्स्ट्रा एग्जाम्पल्स जितने भी होते हैं इनके अलावा, जिसके अंदर चाप वगैरह वो जो भी अलग काउंटिंग बचती है अपनी, वो सारी मैं आपको टाइप नौ में सिखाऊंगा। तो आज अपन देख रहे हैं कि यहाँ आपके सामने अपन स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों टाइप नंबर एक, जो अपनी हेडिंग है लाइन काउंटिंग। इसको देखकर आपको सामने एक छोटा सा नाम लिखा हुआ है, इसको देखेंगे आप क्या लिखा हुआ है, बेसिक। तो ये तो क्लियर हो गया कि अपन की शुरुआत जो है वो बहुत ही छोटे स्तर से कर रहा हूँ और धीरे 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 धीरे, और साथ साथ ये बताऊंगा कि कौन से एग्जाम में कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं और कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए हैं और आगे आपको इसके लिए कैसे तैयार रहना है। तो देखिए अपन बात करते हैं अपने पहले प्रश्न के लिए। तो दोस्तों ये जो बेसिक डिटेल है आपके सामने, इसको ध्यान से देखना। सबसे पहले बात करते हैं, पहला जो प्रश्न है आपका, इसके ऊपर क्या है मामला देखिएगा। यहां आप एक सिंगल लाइन देख रहे हैं इस टाइप से, तो ये एक रेखा हुई। ये तो कहेंगे ये तो बहुत छोटी सी बात है, तो आगे कैसे करें। इसके अंदर एक चीज पे ध्यान से देखना अब क्या क्या है, आगे से आगे डिटेल जैसे अपन बढ़ते जाते हैं। यहाँ एक डॉट लगा हुआ है। अगला जो सेकंड पॉइंट है, इसके अंदर एक छोटा सा डॉट लगा हुआ है। अब ये डॉट क्या कहता है कि ये लाइन दो भागों में टूट चुकी है, दो भागों में टूट चुकी, तो यहाँ पे अगर अपन काउंटिंग लिखते चले तो यहाँ कितना हुआ, एक। अब बात आती कि यहाँ कितने हैं, तो बोले अब टुकड़े कितने हो गए। लेकिन यहाँ पे मैं डॉट बना दूं तो यहाँ से टुकड़े अपने को दिख रहे हैं दो, टुकड़े कितने दिख रहे हैं, दो। लेकिन अगर कहें कि रेखाएं कितनी हैं तो दो यहाँ पे इसका गलत आंसर है। तो फिर सही कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए एक छोटी सी बात बता रहा हूं और छोटा सा बेसिक ट्रिक जो है इसका वो यहीं से सीखते चलेंगे, जिससे आगे अपने को समस्या नहीं आने वाली है। कैसे सीखेंगे देखना, गिनती आती है अपने को, एक दो तीन चार लिखेंगे काम हो जाएगा। तो यहाँ एक लिखा और यहाँ अपन ने दो लिखा। अब ऐसा क्यों लिखा ये भी पूरी डिटेल से सीखेंगे, लेकिन एक और दो लिखा तो इन दोनों को क्या कर देंगे दोस्तों, अपन प्लस करेंगे। तो प्लस करेंगे तो दो और एक का योग टोटल कितना हुआ, तीन। तो यहाँ जो अपना राइट आंसर है कि यहाँ पे रेखाएं कितनी हैं, तो वो कितनी हुई, तीन। अब दिमाग में आता है कि तीन तो कैसे, ये तो एक ही दिख रही है पूरी पूरी, तो देखो कैसे गिनेंगे। ये छोटा टुकड़ा, यहाँ डॉट है, ये आगे का टुकड़ा, तो एक एक ये वाली, तो कितनी हुई दो, और एक यहां से लेकर यहां तक की पूरी, तो ये टोटल कितनी हुई देखना आप, अब समझ आएगी कहानी। एक छोटा पार्ट, एक ये छोटा पार्ट और एक पूरा पार्ट, तो टोटल लाइनों की संख्या कितनी हो रही है, तीन हो रही है। ऐसा ही अगर मैं यहाँ गिनने को कहूँ तो अब आपका दिमाग जो है वो बिल्कुल सही काम कर रहा है, जो आप सोच रहे हैं वो बिल्कुल सही सोच रहे हैं दोस्तों। कैसे गिनेंगे देखते जाओ। तो देखना दोस्तों बड़े ध्यान से, ये जो अगला है इसके ऊपर दो पॉइंट बने हुए हैं, एक यहाँ पे बना हुआ है, एक यहाँ पे बना हुआ है। अब दिमाग क्या कह रहा है, क्या करना चाहिए अपने को, तो मैं कहूँ यहाँ कितना लिखोगे, एक, आगे दो, आगे तीन। अब इन सबको क्या कर देना चाहिए अपने को, प्लस। तो टोटल योग कितना हो रहा है, तीन दो पाँच और एक छः। तो यहाँ से अगर अपन कहें कि कुल रेखाओं की संख्या कितनी है, तो यहाँ से अपना आंसर कितना आएगा, छः। आगे चलते हैं, इसके ऊपर अगर अपन काउंटिंग करें तो देखिएगा यहीं पे अपन अब सीधा डायरेक्ट करेंगे इसको, तो देखिए कैसे गिनेंगे। यहाँ कितना, एक दो तीन और चार, इन सबको क्या कर देना है अपने को, प्लस कर देना है। तो टोटल योग कितना हो रहा है, चार तीन सात दो नौ और एक दस। तो यहाँ से अपन ने देखा कि यहाँ पे टोटल रेखाओं की संख्या कितनी हो रही है, दस। अगला प्रश्न अगर देखें यहाँ से, तो यहाँ टोटल कितने हैं, तो देखना एक दो तीन चार पाँच। अब क्या करना है, इन सबको जोड़ देना है अपने को। जोड़ेंगे तो टोटल योग कितना हो रहा है दोस्तों, पंद्रह। तो यहाँ से जो अपना बेसिक है वन और फाइव, तो ये चीज ध्यान देने वाली है कि यहाँ से जो अपन रेखाओं गिनने का जो बेसिक प्लान है अपना वो क्या है कि जहां भी बीच में कट का निशान मिलेगा। अब कट का निशान जैसे यहाँ पे मैं डॉट बना के दिखा रहा हूँ आपको, डॉट दिख रहा है आपको यहाँ से, तो ये डॉट जो अपन ने इस लाइन के ऊपर बना रहे हैं, ये डॉट क्या कहता है, इसको भागों में विभाजित करता है। किसमें, भागों में विभाजित करता है, जिससे पता चलता है कि यहाँ के टुकड़े गिनने हैं। अब ये अगर पांच छोटी छोटी बातें याद हैं, single piece one line, दो टुकड़े होने पर तीन लाइन, तीन टुकड़े हो रहे हैं छह लाइन, अगर चार पार्ट डिवाइड हो रहे हैं तो टोटल टेन लाइन, और अगर पांच पार्ट डिवाइड हो रहे हैं तो टोटल पंद्रह लाइन यहाँ पे काउंट होगी। अब बात आती है कि यहाँ से प्रश्न कैसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में विभिन्न प्रकार के प्रश्न आपके सामने पूछे गए हैं। अगर किसी ने देखा हो, ढंग से पेपरों के बारे में जानकारी की हो, जो बच्चे से तैयारी कर रहा है विद्यार्थी, उसको अच्छे से पता है कि प्रश्न कैसे आते हैं। तो let's see, मैं दिखाता हूं आपको प्रश्न कैसे किस तरीके से पूछे गए हैं और धीरे धीरे करके एक एक चीज बहुत ही शानदार तरीके से लेके आ रहा हूं। देखिएगा, अपना पहला उदाहरण इन्हीं रेखाओं से जुड़ा हुआ, बहुत ही छोटे से उदाहरण से अपन शुरू कर रहे हैं। ये एग्जाम्पल क्या कहता है कि आप चीज जो देख रहे हैं वो ये है देखने वाली, बड़े गौर से देखिएगा इन दोनों प्रश्नों के अंदर क्या है। लाइन कैसे गिनेंगे वो बात की बात है, लेकिन जो दो नाम लिखे हुए अधिकतम रेखाएं और न्यूनतम रेखाएं, इन दोनों का क्या कहना है, तो दोनों ही अलग-अलग परीक्षाओं में पूछे गए हैं। वो परीक्षाएं कौन सी मैं पहले बता देता हूं। नाम तो सुना होगा आरपीएफ, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। इसके दो प्रकार के एग्जाम हुए थे दोस्तों, एक तो हुआ था कांस्टेबल का और एक हुआ था सब इंस्पेक्टर का। बहुत से विद्यार्थियों ने एग्जाम भी दिए हैं। आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई का जो एग्जाम हुआ था, उस एग्जाम के अंदर दोस्तों जो लाइन गिनने से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे वो प्रश्न मैक्सिमम लाइन के ऊपर आधारित थे, यानी कि उस प्रश्न में अधिकतम रेखाएं पूछी जा रही थी। लेकिन उसके बैक टू बैक पीछे एक और एग्जाम हुआ जिसका नाम आपको पता है होगा SSC जीडी। SSC जीडी का जो एग्जाम हुआ उसके अंदर भी लाइन काउंटिंग से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए और उस प्रश्नों के अंदर जो काउंटिंग पूछी गई वो मिनिमम काउंटिंग पूछी गई। तो दो प्रकार के प्रश्न सीखने हैं दोस्तों, एक मैक्सिमम काउंटिंग और एक मिनिमम काउंटिंग। दोनों में क्या करना है देखिए ध्यान से, बोर्ड पर निगाह रहे हैं, अब एक एक चीज सिखा दी जाएगी, भविष्य में कभी भी रीजनिंग में समस्या नहीं आने वाली है, ये याद रखना। काउंटिंग ऑफ फिगर, जैसे ही तुम चित्र देखोगे तुम उड़ा दोगे, ये विश्वास मानिएगा। जैसे ये लाइन आपको दिख रही है, बोले इसमें कितने गिने, तो मैंने एक चीज सिखाई आपको अभी थोड़ी देर पहले, इससे पिछले वाले पार्ट में, जैसे देखिएगा यहाँ आते हैं एक बार कि कोई भी डॉट लगता है उसे काउंट कैसे करेंगे। दो भाग हैं, वन टू लिखो, या जी वन टू थ्री लिखो, चार भाग हैं वन टू थ्री फोर लिख दो, पांच भाग हैं वन टू थ्री फोर फाइव लिखो, जोड़ दो, आंसर आ जाएगा। लेकिन प्रश्न कैसे पूछा उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए मैक्सिमम लाइन है तो ये वाली लाइन पे आ जाओ, यहां से यहां तक आप यहां पे देख रहे हैं एक कट लगा है, तो कट लग गया तो आप क्या कहेंगे, इधर एक इधर दो। इस लाइन पे क्या हुआ, इधर एक इधर दो, क्योंकि इसके भी दो टुकड़े हो रहे हैं। इस लाइन पे देखें तो क्या हो रहा है, एक यहाँ पे कट लग रहा है, एक कट यहाँ भी लग रहा है। तो इस पे क्या लिखोगे आप, एक दो और तीन। क्या अपन ऐसा ही करने वाले हैं? तो ऐसा करेंगे तो यहाँ से कुल रेखाओं की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो टोटल कितना होगा देखना, तीन दो पाँच एक छः दो आठ दो दस एक ग्यारह और एक बारह। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि अधिकतम रेखाएं कितनी हैं तो आपका आंसर कितना होगा, बारह। और अगर पूछता है कि न्यूनतम रेखाओं की संख्या कितनी है तो यहां से न्यूनतम रेखाओं की संख्या कितनी है, तीन, जो आपको दिख रही है। अब दोनों में अंतर क्या है, और प्रश्न पूछेगा तो अपन कैसे पहचाने कि अधिकतम पूछ रहा है या न्यूनतम पूछ रहा है, तो इसके लिए गौर से मेरे शब्दों को सुनिएगा। अधिकतम रेखाएं जब भी पूछे तो आपको प्रश्न क्या देगा, पहला प्रश्न पूछेगा दिए गए प्रश्न में कुल रेखाओं की संख्या कितनी है। ध्यान से सुनो, तो क्या प्रश्न पूछेगा आपसे, दिए गए प्रश्न में कुल रेखाओं की संख्या कितनी है। तो आपको इस प्रकार का प्रश्न पूछे तो आपको बताना है कि यहाँ पे अधिकतम रेखाएं पूछी जा रही हैं। यही बात आपसे पूछे कि इस चित्र को बनाने में कितनी रेखाएं खींची गई हैं, इस प्रश्न को बनाने में या इस चित्र को बनाने में कुल कितनी रेखाएं खींची गई हैं, तो आपको इस प्रश्न में न्यूनतम रेखाएं पूछी जा रही हैं। ध्यान से सुनिएगा, आपसे पूछे इस चित्र में कुल कितनी रेखाएं हैं तो आपको अधिकतम बताना है, और आपसे पूछे कि इस प्रश्न को कितनी रेखाओं से बनाया गया है, कितनी रेखाओं से बनाया गया है, तो आपको न्यूनतम बताना है। और न्यूनतम काउंट करने के लिए मैं एक लाइन बोल रहा हूं, उस लाइन को बड़े गौर से ध्यान देंगे। जिस रेखा में कितने भी कट पॉइंट हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जहां पे जाके मुड़ नहीं जाए, जहां तक मुड़ नहीं जाए वो रेखा एक ही गिनी जाएगी। जैसे ये लाइन यहां से यहां तक चल रही है तो ये एक ही गिनी जाएगी, ये लाइन यहां से यहां तक चल रही है एक गिनी जाएगी, ये लाइन यहां से यहां तक चल रही है एक गिनी जाएगी। उसको एक ही गिनना है जब तक वो मुड़ नहीं जाए। तो याद रहे, न्यूनतम रेखाएं जैसे ही काउंट करेंगे तो अपन को याद रखना है, क्या याद रखना है दोस्तों, कि सीधी सी बात, वो लाइन एक ही गिनी जाएगी जब तक वो मुड़ नहीं जाए। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न पे। उम्मीद करता हूं आप फटाफट आंसर आ रहे होंगे आपके। लेट्स सी अगला प्रश्न क्या कहता है। वही दो प्रकार के क्वेश्चन आपके सामने, अधिकतम रेखाएं और न्यूनतम रेखाएं। अब दोनों में क्या करना है, एक चीज पे ध्यान दें।
इसको मैं पहले डिटेल से बता रहा हूं, फिर इसको शॉर्ट में करना सिखाऊंगा। जैसे पीछे वाला प्रश्न था उसको अपन ने पूरी डिटेल 1 2 3 4 लिखा, इसको भी करेंगे वैसे ही, लेकिन उसको एकदम इजी कैसे कर सकते हैं देखना। ये लाइन है, इस पे दो जगह कट लग रहे हैं, तो मैंने लिखा 1 2 और 3। पहले पूरी डिस्क्रिप्शन दे रहा हूं, पूरी व्याख्या, ठीक है। अब बात आती है आगे, यहां अगर काउंट करें तो इसमें एक ही कट पॉइंट है तो 1 और 2, इस पे बात करोगे तो 1 2 और 3, इस पे बात करोगे तो 1 2 और 3। ऐसे करके अपन ने संख्याएं लिखी और लिख करके अपन टोटल इनका योग कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा दिमाग में ये क्वेश्चन उठ रहे हैं कि ऐसे अगर करेंगे तो थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा और ज़्यादा गहरा प्रश्न आ गया तो अपने सामने समस्या खड़ी हो सकती है, तो उसका भी निपटारा करने वाले हैं। लेकिन एक बार देख लेते हैं कि आंसर क्या आ रहा है। 3 3 6, एक ये 7, एक 8, 2 10, 2 12, 2 14, 2 16, 3 19, 1 20, 1 21। तो अपना योग जो आ रहा है वो 21 आ रहा है, ये अपना आंसर हुआ। लेकिन अगर मैं एक एक को गिनता ऐसे कैसे करें तो बहुत लंबा चौड़ा होने वाला है। तो देखिए इसको मैं शॉर्ट में निपटाने की कोशिश करता हूँ। शॉर्ट में कैसे करेंगे तो बड़े गौर से देखो, एक छोटी सी अपन इसका आइडिया लगाते हैं क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। तो अपन अब 1 2 3 नहीं लिखेंगे क्योंकि अपन बच्चों वाला काम नहीं कर रहे हैं, अपन एक कंपटीशन का एग्जाम देने जा रहे हैं, तो अपन इसको डायरेक्ट उड़ाएंगे। अभी छोटी सी बात, जैसे मैं फर्स्ट पे लेके चलता हूँ आपको, स्टार्टिंग के बेसिक पे, इस चीज पे ध्यान देंगे। ये क्या कहता है, मैंने अभी याद भी करवाया था और एक बार फिर से देखो। सिंगल लाइन एक पीस, दो टुकड़े हैं तो अपन 1 और 2 लिखेंगे तो पागल कहलाएंगे, तो सीधा याद रखें 3 होगा। 3 टुकड़े होने पर 6 हो जाएगा, 4 टुकड़े होने पे 10 होगा, 5 तक 15, बहुत है, मोर देन सफिशियंट है अपने एग्जाम के प्रश्न के लिए। अब देखो कितना जल्दी काम होने वाला है। पहला काम न्यूनतम रेखाएं पूछता है तो अपने दिक्कत ही नहीं है, क्यों नहीं है? देखो 1 2 3 4, सीधी सी कहानी है, ये तो सिंपल है, सिंपल सा दिख रहा है आंसर अपने को, इसमें तो जोर ही नहीं आया। बात आती है कि काउंट कैसे करेंगे इसमें टोटल लाइनिंग, तो देखो ये अपन को देखना है कि कितने भाग हो रहे हैं। देखो 1 2 3, 3 भाग होने का मतलब 6, ये भी 3 भागों में तो 6, ये भी 3 भागों में तो 6, ये 2 भागों में तो 3। तो देखो कितना आसान काम हो गया, 6 6 12, 6 3 18 और 3 21। अब ऐसा अगर अपन करते हैं तो प्रश्न के गलत होने की गुंजाइश 0 हो जाएगी। ऐसा क्यों? देखो न्यूनतम अपन ने कितना निकाला था, चार। तो अधिकतम निकालने के लिए भी अपने पास में चार ही डिजिट आनी चाहिए। ये याद रहे कि न्यूनतम रेखाएं कितनी है, चार। तो अधिकतम रेखाएं निकालने के लिए भी अपने पास चार ही डिजिट आनी चाहिए। देखना, एक इनका योग छः, इस लाइन का योग छः, इनका योग तीन, इनका योग छः, तो टोटल डिजिट कितनी आ रही है, चार। इनका योग करने से अपना आंसर तुरंत आ जाएगा। अगला पेज चल चलते हैं। देखो ये देखिएगा, ये भी अपने को थोड़ा जटिल लग रहा है, जटिल लग रहा है, लेकिन आगे से आगे जैसे जैसे चलते जाएंगे थोड़े टेढ़े मेढ़े एग्जाम्पल आने वाले हैं। एक एक करके अपन सबकी डिटेल देख लेते हैं। यहाँ पहले न्यूनतम रेखाएं गिन लो। न्यूनतम कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान से देखो। ये वाली लाइन सीधी यहाँ तक आ रही है एक, फिर ये यहाँ तक आ रही है दो, यहाँ से ये यहाँ तक जा रही है तीन, इतना तो कर सकते हैं जैसे मैं कर रहा हूँ। ये वाली आ रही है चार और ये वाली आ रही है पाँच। तो अपन ने देखा कि यहाँ पे टोटल लाइन कितनी आ रही है, पांच आ रही है। इन पांच रेखाओं में यहां से पूछे कि अधिकतम कितनी है, क्या पूछा जाए, अधिकतम कितनी है, तो अपन को क्या करना पड़ेगा, तो अपने को बहुत सिंपल सा काम करना पड़ेगा। क्या, देखिएगा, ये लीजिए, अब दिमाग लगा लिया होगा, इतनी देर में आंसर आ गया होगा। उम्मीद कर रहा हूं मैं बहुत ही सुपर फास्ट हो आप, मुझे भी पता है, जोड़ बाकी आपका भी बहुत यकीनन फास्ट है। तो देखिए कोशिश कर लेते हैं एक बार और, यहाँ से चले एक, तो कितने टुकड़े हुए, दो। देखो मेरे साथ साथ रिहर्सल करो, एक्टिव रहो। तो दो रहे, तो यानी कि इस लाइन पे टोटल योग कितना हुआ, तीन। वेरी गुड। अब देखो यहां से यहां तक एक, इसके दो टुकड़े हो रहे हैं तीन, इसके एक यहाँ एक यहाँ, तीन टुकड़े हो रहे हैं तो छह हो जाएगा। इस पे एक दो तीन टुकड़े हो रहे हैं तो ये भी कितना हो जाएगा, छह। अपने को पता था न्यूनतम रेखाएं कितनी हैं, पांच है। न्यूनतम रेखाएं कितनी है, पांच। तो अपने को ये याद रहे कि अपना आंसर पांच डिजिट को जोड़ने से आएगा। कौन कौन सी है पांच, एक छह सात तीन दस तीन तेरह और छह उन्नीस। बड़े समझ की बात है। देखिए यहां पे देखा, इससे पिछला प्रश्न था, इससे इजी लग रहा था, लाइनों की संख्या ज्यादा थी, इससे थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, इस लाइनों की संख्या कम है। तो ये जरूरी नहीं है कि जो प्रश्न जैसा दिखे वो वैसा ही जटिल होगा, नहीं, बेहद आंसर क्वेश्चंस है। देखिएगा यहां से अगले पार्ट में क्या कहता है कि अगर बात करें कि अधिकतम रेखाएं न्यूनतम रेखाएं कैसे गिनेंगे, इसके अंदर आपको इजीली समझ आ रहा है कि अपन को करना क्या है। पहले काउंट करते हैं कि कुल रेखाएं और न्यूनतम रेखाएं कितनी हैं। तो ये वाली एक, ये वाली दो और ये वाली तीन, तीन तो एक्स्ट्रा है और चार इस आयत में दिख रही हैं आपको। तो चार और तीन कितनी हुई, सात हो गई। तो ये तो अपनी पहली बात हो गई कि भैया यहाँ से न्यूनतम रेखाएं टोटल हैं सात। अब बात आती है अधिकतम कैसे निकालेंगे। तो अधिकतम रेखाएं ज्ञात करने के लिए मैंने अभी कहा कि सात डिजिट पता कर लो, जोड़ दो, उत्तर आ जाएगा। अब सात कैसे निकालेंगे देखते हैं क्या होता है दोस्तों। ये लाइन है, एक जगह से कट लगा, तीन टुकड़े, दो टुकड़े होने पर टोटल योग कितना हुआ तीन। पहला काम इसको गिन लीजिएगा, इस पे एक जगह कट लगा, दो टुकड़े हुए तो योग कितना हुआ तीन। इसमें दो जगह कट लग रहे हैं तो टुकड़े हुए तीन, तो योग कितना हुआ छह। इस पे एक जगह कट लग रहा है, दो टुकड़े हुए तो योग कितना हुआ तीन। यानी अपन ने आयत की बाउंड्री को पता कर लिया कि भैया ये इतने इतने हैं, ठीक है। अब ये वाली सिंगल लाइन है, एक काउंट करेंगे इसका, इसमें देखते हैं कितने टुकड़े हो रहे हैं। देखना यहाँ पे एक, दो, तीन और ये चार, चार कट लगे तो टुकड़े कितने हो गए पांच। पांच टुकड़े का मतलब इसके अंदर टोटल पंद्रह। अब ये वाली लाइन बच गई अपने पास, इसमें एक, दो और तीन जगह लग रहे हैं तो टुकड़े कितने हुए चार, और चार का योग कितना होगा दस। अब जो भी यहाँ से इन चीजों को देख पा रहे हैं और कहीं भी कोई दिक्कत आती है तो दोस्तों ये चार टुकड़े हैं, तो देखो यहाँ से यहाँ तक आप इस पे कितना लिख लो एक, यहाँ से यहाँ तक कितना लिख लो दो, यहाँ से यहाँ तक कितना लिखो तीन, यहाँ से यहाँ तक कितना लिखो चार। अब इनको जब जोड़ेंगे तो चार तीन सात दो नौ एक दस, देखो मैंने एक साथ लिखा, बस फर्क इतना ही है कि इसको अपन को करने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब क्या करना है देखना, न्यूनतम रेखाएं सात थी, डिजिट भी सात होनी चाहिए, उनका योग करना है, आंसर आ जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, अपना इजी काम हो गया। तीन और दस कितने हुए तेरह, एक चौदह छः बीस, तीन तेईस और पंद्रह कितने अड़तीस और तीन इकतालीस। तो कितने भी अच्छे, कितना भी कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन क्यों ना आ जाए, आसानी से आप लाइन काउंटिंग उसके अंदर कर सकते हो। ये लेटेस्ट एग्जांपल है दोस्तों, पहले SSC में आते थे दस ग्यारह के बाद, अब ये आए आए SSC जीडी में, आरपीएफ CONSTABLE, आरपीएफ एसआई के अंदर। तो अब ये थोड़े से क्रेज में है लाइन काउंटिंग, इसलिए आपको ज़्यादा इस पर गौर करना है। इसमें देखना है न्यूनतम और अधिकतम रेखाएं कितनी हैं, कैसे काउंट करेंगे देखते हैं दोस्तों। टोटल कितना है गिन सकते हैं अपन। ये लाइन एक दो तीन जगह टूटी, मतलब इसके टुकड़े कितने हुए? चार। चार का मतलब कितना हुआ? दस। ये सिंगल है, ये सिंगल है, तो दोनों पे एक एक लगा देता हूँ। इसमें ये यहां से टूट रही है तो ये दो टुकड़े हैं, मतलब टोटल कितने हैं? तीन। अब ये जो खड़ी लाइनें हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहां से देखो एक और दो, दो टुकड़े का मतलब तीन, ये भी दो मतलब तीन, ये भी दो मतलब तीन, तो टोटल कितना हुआ देखना, तीन छः नौ, एक दस दस बीस, तीन तेईस एक चौबीस। तो यहाँ पे अपन ने देखा कि अधिकतम रेखाओं की संख्या कितनी है? चौबीस। अब थोड़ी सी स्पीड बढ़ानी है आपको। अब बात आती है न्यूनतम रेखाएं कितनी है, तो चित्र बनाने के लिए रेखाओं का कितना प्रयोग हुआ, तो देखो एक दो तीन चार, ये तीन, ये वाली कितनी होगी टोटल? सात रेखा। तो यहां से अपन ने पता चला न्यूनतम कितनी है? सात, और अधिकतम कितनी है? चौबीस। क्लियर है यहां तक? आगे एक और एग्जाम्पल देखिएगा, ये वाला, इसमें न्यूनतम रेखाएं कितनी है, अधिकतम कितनी है, फटाफट काउंट करते हैं दोस्तों। इस टुकड़े में टोटल कितने लिखूं? तीन, क्योंकि यहां से टूट रहा है। इसमें भी कितने लिखूं? तीन। इसमें भी कितने लिखूं? तीन। इसमें कितने लिखूं? देखो एक यहां लगा, एक यहां लगा, एक ये हुआ, तो तीन टुकड़े हुए, टोटल कितने हो गए? छह। इसमें देखो एक दो तीन, तो कितने हो गए? छह। इसमें देखो एक दो तीन, तो टोटल कितने हो गए? छह। न्यूनतम कितनी है, यहीं से आइडिया लग गया, एक दो तीन, एक ये वाली चार, दो तिरछी वाली, तो टोटल कितनी हो गई? छह। डिजिट भी अपने पास छह हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, तो अपना काम भी आसान हो गया। छह छह बारह, छह तीन अठारह, तीन तीन छह और तीन नौ, अठारह और नौ टोटल कितने हो गए दोस्तों? सत्ताईस। तो ये अपने इस प्रश्न का आंसर हुआ। अधिकतम रेखाएं सत्ताईस, न्यूनतम छह। ये ऑप्शन बता देगा आपको कि न्यूनतम कौन सी है, अधिकतम कौन सी है। और प्रश्न मैंने आपको बताया कि किस लैंग्वेज में जब प्रश्न पूछे तो आपको अधिकतम और न्यूनतम रेखाओं की गणना बतानी है। फटाफट देखते हैं अगले प्रश्न की कहानी। अधिकतम और न्यूनतम सेम प्रश्न सबके साथ यही है, न्यूनतम भी आ सकता है, अधिकतम भी आ सकता है। तैयारी दोनों की करनी है और तैयारी धुआंधार करनी है। दोस्तों एक चीज याद रखना, कंपटीशन जीतने के साथ साथ एक छोटी सी बात बताता हूं, रीजनिंग इस तरीके से सीखना कि दोबारा नहीं पढ़नी पड़े। और दूसरी बात, मैं क्लास में भी स्टूडेंट्स को यही बात कहता हूं और आपको भी यही कह रहा हूं कि रीजनिंग में पूरे में से पूरे नंबर आने हैं। कैसा भी पेपर हो, पटवार, पुलिस, किसी भी SSC का भी आप एग्जाम देंगे, बैंक का भी आप एग्जाम देंगे, किसी भी आप कंपटीशन लाइन का एग्जाम देने जाएं, रीजनिंग में पूरे में से पूरे नंबर आने वाले हैं आपके। बस जुड़े रहना और साथ साथ सीखते रहना। देखना क्या है कहानी आगे। अगला देखते हैं क्या है। यहां से अधिकतम रेखाएं, न्यूनतम रेखाएं, फटाफट रेडी। अब तक तो उत्तर निकाल लिया होगा। ये देखो यहाँ पे एक कट लगा तो यहां से टुकड़े कितने हुए, तीन। ये एक कट लगा तीन, ये एक कट लगा तीन, ये तो काम पूरा हुआ। इस लाइन पे भी एक कट लग रहा है, ये भी तीन, इस पे भी एक कट लग रहा है, ये भी तीन। ये वाली सिंगल सिंगल है तो इन पे एक एक लगा देता हूँ। पहले ये पता कर लो कि न्यूनतम कितनी है, तो तीन बाहर वाली बाउंड्री में, तीन अंदर वाली में, एक सीधी होगी। तो टोटल लाइन जो गणित आपकी कहती है वो बिल्कुल सही कह रही है, कितनी है, सात। डिजिट भी सात आई है नहीं आई है देख लेते हैं। तीन ये रही, तीन ये रही और एक ये रही, टोटल सात डिजिट ने काउंट करो। तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह, दो ये रहे सत्रह। तो टोटल यहाँ पर इसका आंसर जो आने वाला है वो कितना आने वाला है, सत्रह। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे, देखते हैं क्या कहता है। अधिकतम रेखाएं न्यूनतम रेखाएं, ये आपका एक नया टाइप का डायग्राम है। इस टाइप से भी बहुत से उदाहरण आपको पूछे गए हैं, SSC जीडी के अंदर भी आया है और आरपीएफ के अंदर। तो बहुत से विद्यार्थी थोड़े चक्रित हो जाते हैं कि ऐसा प्रश्न जब आ जाता है तो अपन कैसे गिनेंगे, और इसके अंदर एक गलती होने की पूर्ण गुंजाइश है। क्यों है देखना। अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे रेखाएं न्यूनतम कितनी है, तो आप कहोगे एक दो तीन, यहाँ तक हो गया। अब देखो ये पहले चाहे बाउंड्री कैसे भी गिन लो, एक ये गिनी, एक पूरी दो, एक ये तीन, एक ये चार, एक ये वाली है पांच और एक ये वाली है छह। आप ये लाइन यहाँ तक पूरी एक मानी जाएगी। तो अपन ने देखा कि यहाँ अगर काउंट करते हैं तो न्यूनतम रेखाओं की संख्या जो आने वाली है वो दोस्तों कितनी आने वाली है, छह आने वाली है। अब बहुत से विद्यार्थियों के दिमाग में चल रहा है कि ये कहाँ गई, कि ये भी तो लाइन में काउंट होनी चाहिए, ये भी तो चित्र ही बना रही है। लेकिन दोस्तों यहाँ न्यूनतम रेखाओं की संख्या है छह और ये जो राउंड घूम रही है ये रेखा में नहीं काउंट होगी। मैंने क्या कहा, ध्यान से सुनो, इसे हम ना तो न्यूनतम में गिनेंगे और ना ही अपन अधिकतम में गिनेंगे। इसको ना तो न्यूनतम रेखा में गिना जाएगा ना अधिकतम रेखा में गिना जाएगा। इस बात को गांठ मान लीजिएगा, क्योंकि ये जो राउंड घूमता है ये किसी बिंदु पर घूमता है। जैसे आप वर्त बनाते हो तो वर्त किसी बिंदु के चारों ओर घूमता है। तो यहां से जो मान लो मैं एक तो यहां कर दूं और एक यहां कर दूं, जैसे ही आपको ये काटा गया है ऐसा ही बन रहा होगा, तो ये रेखा इसे कहेंगे या रेखा इसे कहेंगे? तो मेरे हिसाब से आप इसे चाप कहते हैं। क्या कहते हैं? चाप। तो इसे रेखा में नहीं गिना जाएगा, इस चीज पे ध्यान दें, इसे रेखा में नहीं गिना जाएगा, इसकी काउंटिंग चाप में होगी। तो आप यहाँ पे इसको बिल्कुल भी काउंट नहीं करना, तो इसको तो छोड़ देंगे। तो अपने पास छह लाइनें हैं, उसमें कितना होगा? तो देखो फटाफट, इसमें कितना, एक, ये यहाँ तक बीच में एक कट लग रहा है, तीन, ये भी सिंगल है, एक, यहाँ से लेकर यहाँ तक जा रही है, बीच में यहाँ कट लग रहा है, तो ये कितना हुआ, तीन, यहाँ से लेकर यहाँ तक जा रही है, बीच में एक कट लग रहा है, टोटल कितना हुआ, तीन, और ये वाली यहाँ से यहाँ तक है तो कितना हुआ, एक। तो टोटल यहाँ पे डिजिट छह आ रही हैं, तीन तीन छह तीन नौ दस ग्यारह बारह। तो अपन ने देखा मैक्सिमम लाइनों की काउंटिंग कितनी है, बारह, और मिनिमम की काउंटिंग कितनी है, छह। ये ध्यान देना है। अब देखो इस प्रकार के प्रश्नों में ऑप्शन जो होते हैं वो बहुत करीबी होते हैं। अब विद्यार्थी क्या होता है, थोड़ा सा भ्रमित हो जाता है। जैसे ऑप्शन दे दीजिए आपको छः आठ नौ और बारह, ये आपको ऑप्शन दे दिए और आपसे प्रश्न पूछा कि इस चित्र को बनाने के लिए कितनी रेखाओं का प्रयोग किया है। जैसे मान लो आठ की जगह मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, यहाँ पे आपको सात दे दिया जाए और यहाँ नौ की जगह आपको तेरह दे दिया जाए, ऐसा कुछ आपको दे दिया। मैंने ऑप्शन थोड़े चेंज कर दिए हैं। अब देखते हैं कि यहाँ से आपका आंसर क्या आएगा। और आपको पूछा गया इस चित्र को बनाने के लिए कितनी रेखाओं का प्रयोग किया गया है। अब विद्यार्थी क्या करता है, देखो अगर नॉलेज होगा, जानकारी होगी, पढ़ा हुआ होगा, सीख के गया होगा कंपटीशन हॉल में, तो वो सही करेगा। अदरवाइज एक उसकी विधि है, तुक्का विधि। अब तुक्का कैसे लगाते हैं? देसी आदमी देसी काम, सारे अपन राजस्थानी आदमी तुक्का और हुक्का दो पे जीते हैं अपन। तो ये देखो क्या है कहानी। तो तुक्का जो है वो कैसे लगाता है? अब देखो बड़े कॉमन सेंस की बात। अब तुक्का जो लगाएगा वो इसको तो खा जाएगा, ये तो पक्का है। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि छह तो सबसे छोटा ऑप्शन है, छह तो सबसे छोटा ऑप्शन है, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अब बात आई सात बारह तेरह में। प्रश्न क्या था एक बार फिर से सुनो। इस चित्र को बनाने के लिए कितनी रेखाएं खींची गई हैं या कितनी रेखाओं का प्रयोग हुआ है। अब वो क्या करेगा, छह को तो उड़ा देगा क्योंकि बोले छह तो सबसे छोटा है, ये तो हो ही नहीं सकता। अब वो क्या करेगा, सात बारह और तेरह में से आंसर टिक करेगा और उसकी ऐसी पहले ही हो गई, क्योंकि अपने को पता है न्यूनतम रेखाओं की संख्या कितनी है, छह। अब यहाँ पे क्या होता है, कंपटीशन वाले नॉलेज के साथ साथ आपका कॉमन सेंस भी देखते हैं कि तुक्का भी लगाए तो अगला सेंस पे तो लगाए। अब क्या करेंगे, विद्यार्थी जाएंगे वो छह सात छोड़ के बारह तेरह में से, मैं मानता हूं कि अस्सी प्रतिशत विद्यार्थी बारह और तेरह में से कोई ऑप्शन चयन करते हैं जो कि गलत हो जाता है। अब बात आती है कि अधिकतम रेखाएं कितनी हैं। अगर काउंटिंग है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं है तो फिर वही तुक्के वाली बात पे चले जाते हैं विद्यार्थी। मैं ये चीज सिखा रहा हूं कि तुक्का कभी काम नहीं करता, खास तौर पे रीजनिंग में। ये ध्यान देने वाली बात है, अगर नॉलेज होगा, ज्ञान होगा तो ही अपन उसके नज़दीक पहुंच सकते हैं, अन्यथा रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें तुक्का काम नहीं करता है, क्योंकि रीजनिंग में दो और दो से अपन चाहे वो बना सकते हैं, दो और दो से चार भी बन जाए। अब वो चार जोड़ होके बना, गुणा होके बना, इसका पता नहीं, दो और दो बाईस भी हो जाता है, तो इसका कुछ नहीं पता, क्योंकि रीजनिंग में तुक्का काम नहीं करता है, ये गांठ बांध लेना। अब बात आती है कि भाई इस चित्र को बनाने में या इस चित्र में अधिकतम कितनी रेखाएं, अब गिनी नहीं तो बहुत से विद्यार्थी ये कहते पाए जाते हैं कि जो सबसे बड़ा ऑप्शन होता है वो ज्यादा सही होता है, तो वो तेरह ठोके आते हैं कहीं जा, तो ये चीज भी गलत है। तो दोनों के ऊपर इस चीज पे गांठ बांध लें, तुक्का काम नहीं करेगा। आप नॉलेज गेन करके जाएं कंपटीशन के अंदर, साथ साथ जुड़े रहें, जहां भी जिस भी पॉइंट पे दिक्कत आती है आप कंसल्ट करेंगे, मैं जरूर आपके प्रश्नों के जवाब अवश्य दूंगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, तुक्का बिल्कुल नहीं चलेगा, ध्यान रखना है। ये वाला देखिए, अब आता है इस प्रश्न में अधिकतम कितने हैं, न्यूनतम कितने हैं, क्या करना चाहिए, कैसे काउंटिंग होगी, देखिएगा बड़े गौर से, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है।
सबसे पहले मैं इसको एक गिन लेता हूं, सही कर रहा हूं या गलत कर रहा हूं, तो आपको पता चल गया कि हाँ ये तो गलत बात है, इसको एक कैसे गिन लेंगे, पीछे वाले में तो गिनी नहीं, यहाँ पे एक कैसे गिनेंगे, तो ये तो गलत है, तो ये तो लाइन में काउंट नहीं होगी। पहले न्यूनतम का पता कर लेते हैं कितनी है, एक यहाँ तक, एक यहाँ तक, कितनी होली, दो, दो ये वाली चार और दो ये वाली, कितनी होगी, छह। तो अपन को पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि न्यूनतम रेखाओं की संख्या यहाँ पे छह है। अब बात आती है यहाँ से कि ये टोटल काउंट कैसे करेंगे। तो देखो इस लाइन पे एक कट लगा, कितनी हो लिए, तीन। इस लाइन पे एक कट लगा, कितने हो लिए, तीन। अब आते हैं इन पे, एक और दो कट लग रहे हैं, तो ये कितने हो गए, छह। इस पे भी दो कट लग रहे हैं, ये कितने हो गए, छह। अब तिरछी वाली पे आते हैं, इन पे भी दो दो कट लग रहे हैं, तो ये भी अपने पास टोटल कितने कितने हो जाएंगे, छह छह। तो छह न्यूनतम रेखाएं और यहाँ पर भी छह डिजिट आ गई, तो छह छह बारह और छह ये अठारह, छह चौबीस और छह कितने हो गए, तीस। तो अधिकतम रेखाओं की संख्या जो इस प्रश्न की है वो कितनी है दोस्तों, तीस। तो ये वाला प्रश्न जो आप देख रहे हैं इसमें भी अपने पास काउंट करने का तरीका वही है। ये जो गोल घूम रहा है इसको ना तो अपन न्यूनतम में गिनेंगे और ना ही अपन अधिकतम में गिनेंगे। गांठ मान लीजिएगा इस चीज को। कैसे, मैं फिर से बता रहा हूं, न्यूनतम रेखाएं जैसे ही प्रश्न में आती हैं, क्या कहा, न्यूनतम रेखाएं कौन से प्रश्न में, जिस प्रश्न में यह पूछा जाएगा कि इस चित्र को बनाने के लिए या इस चित्र की संरचना में रेखाएं कितनी खींची गई हैं, तो आपको क्या करना है, न्यूनतम रेखाएं गिनी जाएंगी। और अगर इसी प्रकार का प्रश्न में आपको ये कहता है कि इस कॉन्सेप्ट में या इस चित्र की संरचना में कितनी रेखाएं हैं, कुल कितनी रेखाएं हैं, तो आपको याद रखना है उसमें अधिकतम रेखाएं गिनी जाएंगी। जिनमें अंतराल ज्यादा होगा उसके ऑप्शंस बड़े इजी आएंगे। न्यूनतम पूछेगा तो तीस वाले ऑप्शनों में नहीं जाएगा, फिर वो छोटे ऑप्शनों में रहेगा। फिर आपको कहेगा पाँच छः सात आठ। अब विद्यार्थी छह पे जाए तो बहुत अच्छी बात, नहीं गोल वाले को गिन लेगा तो सात भी पूछ सकता है। तो ये छोटा सा कॉमन सेंस अपने को रखना है। राउंड कहीं हो रहा है तो वो रेखा में नहीं गिना जाएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। अगला एग्जाम्पल नंबर दस क्या कहता है। इसके अंदर आप देख रहे हैं एक बाहर सर्कल बना हुआ है। अब क्या करते हैं, छोटी सी और छोटी सी ट्रिक आपको बता दें। अब इसके अंदर यहां देखो ये लाइन, एक ये लाइन, दो ये लाइन, तीन और ये वाली चार। न्यूनतम रेखाएं कितनी हैं? चार। अब आपसे मैं एक बात पूछूं कि टोटल न्यूनतम चार हैं, तो एक बात बताओ भाई, एक जैसी है वैसी चारों हैं भाई, जैसे कहें कि एक रेखा जैसी है वैसी ही चारों हैं, तो मैं ये कहूं कि एक में कट एक ही जगह लग रहा है, तो मतलब कितने हुए, एक में कितने हुए? तीन। तो टोटल टुकड़े कितने हैं अपने पास? चार। तो मैं पूछूं भाई अब बताओ, तो अब क्या करते हैं विद्यार्थी, यहाँ पे थोड़ा सा अगर सेंस काम में ले लेना तो बहुत ही आसानी से काम हो जाता है। देखो एक जैसे हैं सारे जुगाड़, तो चार रेखाएं तीन तीन के हिसाब से चार तीन बारह, ये अपना आंसर हो गया। बहुत आसान काम है, बहुत ही आसान काम है। अगर मैं आपको एक चित्र और दूं, देखो जो आया हुआ है देखेंगे ना आप, आरपीएफ CONSTABLE के अंदर ये प्रश्न आया था, देखना कैसा है कि अपन इसको गिने तो फिर क्या होता है, विद्यार्थी सोचता है यार प्रश्न बहुत जटिल आते हैं, लेकिन मैं कहता हूं भाई बहुत आसान आते हैं। ये प्रश्न दिया और इस प्रश्न को देख करके आपसे पूछ ले कि भाई ये बताओ इस चित्र को बनाने के लिए कितनी रेखाएं खींची गई, तो भाई मैंने बताया आपको कि जब तक मुड़े नहीं तब तक एक ही गिनी जाएगी, तो यानी आपसे न्यूनतम पूछ ले तो कितनी होंगी, और यदि आपको अधिकतम पूछता है तो कितनी होंगी, मिनिमम और मैक्सिमम दोनों बतानी है। तो अब यहां से आपको जो प्रश्न पूछा गया था वो न्यूनतम का नहीं था, वो अधिकतम का था, तो अधिकतम बतानी है। वैसे तो आरपीएफ के पेपर के अनुसार, लेकिन अपन दोनों देखते हैं इसके अंदर कितनी है टोटल भाई, तीन बाउंड्री में और तीन तिरछी वाली, तो टोटल कितनी है छह। अब देखो ये लाइन, अब अपने ये सेंस, कॉमन सेंस की बातें हैं जिसको अपन अप्लाई करें तो बहुत आसानी से कंपटीशन और कम समय में जीता जा सकता है। इस लाइन पे एक कट, इस पे भी, यहाँ पे ये भी एक जगह से और ये तीनों भी एक जगह से, तो मैं कह सकता हूं कि एक लाइन तीन कुल लाइनों में विभाजित है, दो टुकड़े हो रहे हैं तो तीन रेखाएं हो गई, तो सारी एक जैसी हैं। न्यूनतम छह थे, न्यूनतम कितने थे छह, और एक लाइन के ऊपर टोटल छोटी और बड़ी रेखाएं मिला के तीन, और तो अधिकतम कितने हो गए छह तीय अठारह।
तो ये अपना आंसर हो गया। एक एक को गिनने की जरूरत नहीं है, एक को गिन लिया, सारी एक ही जैसी है तो न्यूनतम रेखाओं की गणना को टुकड़ों से मल्टीप्लाई कर दो, उत्तर हो जाएगा। ये अपना बेसिक कॉन्सेप्ट था लाइन काउंट करने का। इसके साथ साथ देखो लाइन काउंटिंग, उम्मीद है कि बहुत ही बेसिक से लेके चला मैं, देखना अपन अगर पहले पॉइंट पे चलें थोड़ा वापस पीछे, ये रहा, तो इस चीज के ऊपर अपन बात करते हैं। तो भाइयों ये जो पॉइंट है, मित्र मेरे भाई मेरे दोस्त मेरे प्यारे मेरे लाला, ये जो पांच पॉइंट हैं कॉपी में छाप लो, दिमाग में छाप लो, हाथ पे छाप लो, जहां देखो वहीं लगे। लाइन काउंटिंग सीखनी है और बहुत ही जल्दी करना है प्रश्न को, एक दो तीन चार नहीं करना है परीक्षा हॉल में, तो आपको ये पांच टुकड़े याद करने हैं। एक लाइन एक टुकड़ा, बीच में कहीं से भी देखो मैं डॉट इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि परीक्षा में जो प्रश्न आएगा वो यहां टच हुआ, अब ये यहां टच हो गया तो मेरे भाई एक लाइन नहीं रही है, ये कट बन गया, यहाँ पे कट बनते ये दो टुकड़े हो गए और अब इनका योग तीन हो गया। ये विशेष बात है। अब देखो यहां तीन, अब दो पॉइंट बनाने का मतलब ये दो जगह से लाइन कट रही है। अब एक दो तीन करते हैं, टोटल छह हो गया, तीन टुकड़े हो गए तो यहाँ छह कर ही दिया, चार टुकड़े होते दस और पांच होते पंद्रह। ये पांच डिजिट याद रखनी है मेरे लाल। कैसे देख, एक तीन छह दस और पंद्रह। अपने बड़े बड़े प्रश्न हल किए अभी अभी, बड़े बड़े प्रश्न देख रहे थे और उन बड़े बड़े प्रश्नों में भी एक चीज को मना रही थी कि ज्यादा से ज्यादा अपनी जो गणित पहुंची वो दस तक, या तो एक पे थी या तीन ज्यादा आ रहा था या छह आ रहा था, कुछ में दस भी आया, एक प्रश्न आया था बीच में जिसमें पंद्रह भी आ गया था, लेकिन इससे बड़े ज्यादा और नहीं पूछेगा। एक तीन छह दस तक भी याद है ना, एक आए तो एक, दो टुकड़े हो रहे हैं तो तीन, तीन होए तो छह, चार होए तो दस और पांच होए तो पंद्रह। चिपका देना कॉपी और अपना पेन लेकर के कोई भी चित्र बना के तुम काउंट कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि कंपटीशन के लिए अपने पास पुस्तक हो, बड़ी से कोई ग्रंथ हो, रीजनिंग के कोई लाखों प्रश्न हो तो अपन ये कंपटीशन जीत सकते हैं। नहीं, आपके पास एक अपना पेन और एक कॉपी हो तो अपन जीत सकते हैं। कैसे?
ये जो प्रश्न आपने देखे, अब अपन को क्या करना है, यहाँ पे एक सिंपल सा काम करना है। कॉपी पेन लिया, पांच चित्र बनाए अपनी मर्जी से कैसे भी, और उसमें ये देखना है कितने कट लग रहे हैं, कितने टुकड़े हो रहे हैं और कैसे अपन को काउंटिंग करनी है। ये याद रहे, नींद में एक बार सोने से पहले रिपीट कर लेना। एक तो एक, दो टुकड़े तो तीन, और तीन टुकड़े तो छह, चार टुकड़े तो दस और पांच टुकड़े तो पंद्रह। काउंटिंग में जोड़ते जाना, अपने उत्तर आ जाएंगे। कभी भी किसी भी रेखाएं गिनने के प्रश्न में आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये था अपना रेखाएं गिनने का प्रोग्राम। अब बात करते हैं छोटी आगे जो अगला एपिसोड अपन पढ़ेंगे उसके अंदर मैं आपको बहुत ही बेसिक से वर्ग गिनने सिखाऊंगा। टाइप टू जो अपनी आने वाली है उसके अंदर अपन वर्ग गिनना सीखेंगे। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का धन्यवाद। विकास चौधरी आपको नमन करता हूँ।